नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि ये ESIC का ऑफिशियल वेबसाइट है और इसका फुल फॉर्म होता है एम्प्लॉयज़ स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। देखिए दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है, क्योंकि मैं इस एग्ज़ाम से संबंधित आप लोगों को एग्ज़ाम डेट, एडमिट कार्ड, चाहे जो भी आपको इम्पोर्टेंट नोटिस हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हो, कट ऑफ हो, आंसर की हो, रिजल्ट आ सकता है, जितना भी इम्पोर्टेंट आपको टॉपिक होता है सबको मैं इस चैनल पर मैं लेकर के आऊँगा। तो आप मेरे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए दोस्तों, आप लोग जानते होंगे कि आपको ESIC में आपको तीन प्रमुख पोस्ट निकाला गया है। जो पहला पोस्ट है वो है आपको UDC, वहीं आपको दूसरा पोस्ट है स्टेनो, उसके बाद आपको तीसरा पोस्ट है MTS। तो देखिए दोस्तों, सबसे बढ़िया UDC को माना जाता है, फिर स्टेनो को माना जाता है, फिर MTS को माना जाता है। तीनों का अपना अपना एग्जाम पैटर्न है, अपना अलग अलग सिलेबस है और अलग अलग सैलरी भी है। तो देखिए दोस्तों, ये फॉर्म अगर आप लोग नहीं भरे हैं, अगर आप लोग एलिजिबल हैं तो आप लोग इस फॉर्म को ज़रूर से ज़रूर भरिए, क्योंकि ये आपको बहुत ही रॉयल जॉब है। खासकर UDC जो है आपको बहुत ही रॉयल जॉब है, अपर डिवीजन क्लर्क जो होता है। तो देखिए दोस्तों, इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आप लोगों को सिलेबस बता देता हूँ कि सिलेबस क्या है UDC के लिए, MTS के लिए, स्टेनो के लिए। और भी कुछ मैं रोचक चीज़ बताऊंगा जिससे जानकर के आप लोगों को खुशी होगी। तो देखिए दोस्तों, क्या है इसका सिलेबस, पहले उसको जान लेते हैं। देखिए दोस्तों, अब जो है हम लोग अपर डिवीज़न क्लर्क का एग्ज़ाम पैटर्न देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसको तीन फेज में एग्ज़ाम लिया जाता है। तो जो पहला फेज का एग्ज़ाम है, इसमें आपको टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 100 रहता है और टोटल नंबर ऑफ मार्क्स जो रहता है वो आपको 200 का रहता है। ड्यूरेशन आपको एक घंटा का रहता है। क्वेश्चन आपको हिंदी में भी मिलेगा और इंग्लिश में भी मिलेगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहले जो है आपको जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि आपको रीजनिंग हुआ। उसके बाद जो है दोस्तों आपको जनरल अवेयरनेस से 25 क्वेश्चन पूछा जाता है 50 नंबर का। उसके बाद तीसरे नंबर पर है क्वांटिटिव एप्टीट्यूड, जो कि आपको 25 क्वेश्चन पूछा जाता है 50 नंबर का। फिर इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन है, ये भी आपको 25 क्वेश्चन पूछा जाता है 50 नंबर का। उसके बाद आपको मेंस एग्जाम है। मेंस एग्जाम को इतना ही समझिए कि आप लोगों का जो फर्स्ट फेज का एग्जाम है उसका दोगुना, जो आपको 25 क्वेश्चन पूछा जाता था वो आपको 50 क्वेश्चन पूछा जाएगा। जो आपको 50 मार्क्स का था वो 50 मार्क्स का ही रहेगा। यहाँ पे एक घंटा का ड्यूरेशन था तो यहाँ पर मैं दो घंटा का ड्यूरेशन है। बाकी सारा सिलेबस सारा कुछ सेम है, खाली एक ही चीज़ का अंतर है कि वो 100 क्वेश्चन था, ये आपको कुल मिलाकर के 200 क्वेश्चन है। उसमें प्रत्येक टॉपिक का, जैसे कि रीजनिंग, जीए, मैथ, कॉम्प्रिहेंशन 25-25 पूछा जाता था, तो इसमें 50-50 पूछा जाता है। तो देखिए दोस्तों, थर्ड फेज में क्या है, स्क्रॉल करते हैं और देखते हैं।
देखिए दोस्तों, अगर थर्ड फेज की बात करें तो आपको जो है सो कंप्यूटर स्किल टेस्ट आना चाहिए। ये आपको जो है 50 मार्क्स का है और आधा घंटा इसका आपका ड्यूरेशन है। तो इसमें क्या क्या सब है, तो पावर पॉइंट है, उसके बाद एम एस वर्ड है, टाइपिंग है, एम एस एक्सेल है। इसी तीन टॉपिक से जो है आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, 50 नंबर का, आधा घंटा का ड्यूरेशन रहेगा। देखिए दोस्तों, इसमें होता है क्वालिफाइंग मार्क। अगर आप लोग जो हैं अगर 45% ला रहे हैं यूआर कैटेगरी से, 40% ला रहे हैं यूआर कैटेगरी से और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से, 35% ला रहे हैं एससी एसटी कैटेगरी से, तो ये जो है आप लोगों की क्वालिफाइंग मार्क है। इतना नंबर लाइएगा तभी क्वालिफाई करिएगा। तो देखिए दोस्तों, अब हम लोग बात करते हैं स्टेनोग्राफर एग्जाम का क्या पैटर्न है इसके ऊपर में। तो इसको थोड़ा स्क्रॉल करते हैं और स्टेनोग्राफर के ऊपर भी देखते हैं। तो स्टेनोग्राफर में आपको दो फेज में एग्जाम लिया जाता है। सबसे पहले में फेज वन में आपको जो है सो इंग्लिश लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन, वो आपको 100 क्वेश्चन 100 नंबर का और 70 मिनट का आपको ड्यूरेशन रहता है। वहीं अगर दूसरा टॉपिक बात करें तो रीजनिंग एबिलिटी आपको 50 क्वेश्चन 50 नंबर का 35 मिनट जो है आप लोगों को समय रहता है। उसके बाद अगर बात करें नंबर थ्री का तो जनरल अवेयरनेस जो है वो आपको 50 क्वेश्चन 50 नंबर का 25 मिनट आप लोगों को ड्यूरेशन रहता है। हम सेकेंड फेज की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं कि language of skill test English 50 minutes का और हिंदी 65 मिनट का रहता है। तो ये आप लोगों का सेकेंड फेज का एग्ज़ाम है। अब हम लोग MTS यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ का क्या एग्ज़ाम पैटर्न है, क्या सिलेबस है, इसको देखते हैं। देखिए दोस्तों, यदि अगर MTS की बात करें तो इसमें आपको दो फेजों में एग्ज़ाम होता है। पहला फेज में जो है आपको 25 25 25 करके आपको चारों टॉपिक जैसे कि general intelligence and reasoning, general awareness, quantitative aptitude, English comprehension, ये सब आपको 25-25 क्वेश्चन पूछा जाता है और आपको 50-50 मार्क्स का एक घंटा ड्यूरेशन रहता है। ये आपको MTS हुआ। जिस प्रकार से UDC का आपको फेज वन है, ठीक उसी प्रकार से MTS का भी आपको फेज वन है। अगर MTS का फेज टू की बात करें तो जिस प्रकार से UDC का फेज टू था, ठीक उसी प्रकार से MTS का भी फेज टू है। इसमें भी आपको प्रत्येक नंबर जो है वो 50-50 का है और 50-50 मार्क्स का भी है। यहाँ पे ड्यूरेशन एक घंटा है, यहाँ पे ड्यूरेशन दो घंटा है। यहाँ पर मैं प्रत्येक टॉपिक 25-25 क्वेश्चन पूछा जा रहा था, यहाँ पर मैं प्रत्येक टॉपिक 50-50 क्वेश्चन पूछा जा रहा है। दोस्तों, इसमें भी आपको जो क्वालिफाइंग मार्क्स है वो आपको यूआर के लिए 45, OBC EWS के लिए 40, SC ST के लिए 35। तो देखिए तो देखिए दोस्तों, आप लोग जो हैं सो इस फॉर्म को ज़रूर भरिए। अगर आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं तो बेहतर है।
अगर आप लोगों को कोई भी इसमें डाउट हो तो आप लोग हमारे कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए, तो मैं जो हूँ सो उसका आपको रिप्लाई दूंगा। और इस चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए। तो देखिए दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि अगर अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, यदि नहीं अच्छा लगा है तो इस वीडियो को डिसलाइक कीजिए। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।